सफ़र में मुश्किलें आए तो हिम्मत और बढ़ती है। अगर कोई रास्ता रोके तो ज़रूरत और बढ़ती है। अगर बिकने पर आ जाओ तो घट जाता है दम अक्सर, ना बिकने का इरादा हो तो कीमत और बढ़ती है। तो फ्रेंड्स, आज का व्लॉग स्टार्ट करती हूँ मैं इसी मोटिवेशनल थॉट से। नमस्ते, मैं हूँ राधिका और आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सुबह का टाइम हो गया है और मैं उठ गई थी कुछ देर पहले ही। तो बस मैंने अभी अपना व्लॉग स्टार्ट किया है और मेरे दोनों बच्चे उठ गए हैं, दोनों नहीं तीनों ही उठ के छत के ऊपर खेल रहे हैं। यहाँ पर मैं नीचे आ गई थी और अपना घर का काम स्टार्ट कर दी थी और मेरे दोनों बच्चों की छुट्टियाँ पड़ गई है। हमारे यहाँ दुर्गा पूजा में बहुत लंबी छुट्टी पड़ती है, जैसे एक हफ़्ता से ऊपर या एक हफ़्ता तक। और मेरे बच्चों का तो आठ दस दिन लगभग पड़ ही गई है। यहाँ पर देखिए मैं कर रही थी अपना काम और सोफ़ा कम बेड में ये जो है ना इसको मैं उठा रही हूँ और ये यहाँ पे मैं ही सोती हूँ कभी-कभी या फिर अयांश या फिर कोई भी बच्चे वगैरह सो जाते हैं। कभी-कभी हम लोग एक ही रूम में सभी कोई सो जाते हैं। तो जैसे ही रहता है ना कि कभी-कभी बच्चे अपने रूम में सोते हैं, तो ऐसा हमारा चलता रहता है। और यहाँ पर देखिए मैं अयांश के बालों में कंघी कर रही थी क्योंकि दोनों बच्चे छत के ऊपर खेल रहे हैं और इसे भी छत के ऊपर जाना था। वो लोग भी बालों में कंघी करके गए हैं, तो इसको भी तेल लगाकर बालों में कंघी करके ये भी गया। तो बस बच्चे हैं ना बहुत सुबह मॉर्निंग के टाइम पर, अभी मैं कुछ देर पहले ही उठी थी, लेकिन ना मैं ऊपर थी और ऊपर इसी तरह छुट्टी है तो छुट्टी का फ़ायदा क्यों ना उठाएँ। तो फिर नाश्ता वगैरह तो जल्दी बनाना नहीं है, तो मैंने सोचा कि अपने काम घर के जल्दी जल्दी निपटाती हूँ और काम तो मुझे ही करना है मॉर्निंग का, तो इसी वजह से लेट नहीं करती हूँ। तो बस आधा घंटा बाहर और ऊपर टहलने के बाद और पौधों में पानी भी देकर आई हूँ और बच्चे भी दिए हैं मेरे साथ। तो ऐसे ही हम लोग अपना बस इंजॉय किए मॉर्निंग का टाइम। और उसके बाद देखिए अभी मैं कपड़े फोल्ड कर रही हूँ क्योंकि रात में ही मैं ये कपड़े लाई थी। छत पे सुखाती हूँ ना तो मेरे साथ यही होता है कि मैं भूल जाती हूँ, फिर रात में लाती हूँ तो ऐसे ही पड़े रहते हैं। शाम को लाती हूँ तो साथ साथ में कभी तह लगा के रख देती हूँ। तो बस यहाँ पर बच्चे कुछ कपड़े लेके गए थे अपने रूम में और कुछ रह गया था, तो अभी मैंने सारा समेट दिया है, ऐसे बिखरे हुए थे। तो बस यहाँ पर देखिए मेरा ये समेट कर और फिर मैं अभी झाड़ू लगा लूँगी और पोछा लगा लूँगी। यहाँ पर देखिए अयांश जिद कर रहा था कि मैं भी इसके साथ खेलने के लिए जाऊँ, तो फिर ये है ना कि आ गया था, तो मैंने कहा कि यहीं पे खेलो, अब मैं अपना काम कर लेती हूँ।
उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, नहा धो के मैं फ्रेश हो गई थी और घर का सारा काम मेरा हो गया था। अभी मैं अपने चेहरे पर बस मॉइस्चराइज़र लगा लेती हूँ हल्का सा और इसी तरह हल्का मिला के लगाती हूँ और होठों में लिप ग्लॉस लगा लेती हूँ। ये ना यहाँ पे बस बिंदी लगा लूँगी और सिंदूर लगा लूँगी, उसके बाद फिर मैं पूजा कर लेती हूँ। बस डेली रूटीन में मैं इतना काम तो करती हूँ, उसके बाद फिर दिन भर वही रह जाता है, कहीं आना जाना रहता है तो फिर रेडी हो जाती हूँ। मेरे पास ना एक सीरम था जो कि अभी बहुत दिन हो गए हैं, वो एक्सपायर ही होने वाला है। तो बस कुछ ही दिन मेरे पास बाकी थे तो मैंने थोड़ा सा लिया अपने हाथों में और अपने बालों में लगाई। पता है मन ही नहीं करता, मैं भूल जाती हूँ लगाना। और फिर आज मैं अभी कुछ दिन से लगा रही हूँ। मैंने सोचा कि जब मैं अपने बालों को वॉश करती हूँ तब लगा के ख़त्म कर दिया करूँगी, नहीं तो फिर वही ना पैसे वेस्ट होते हैं, फिर वो बेकार हो जाएगा। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं पूजा के बर्तन लेकर आ गई थी और यहाँ पर मैं धो लेती हूँ पूजा के बर्तन और उसके बाद फिर मैं पूजा कर लूँगी। और बस वही डेली रूटीन का जो भी पूजा करना है, जैसे मैं सिंपल तरीके से करती हूँ वैसे ही कर लूँगी। यहाँ पर देखिए मैं ना पूजा के बर्तन हमेशा यहीं धोती हूँ क्योंकि ये पूरा खाली एरिया है और जैसे कि मैं किचन में धोती हूँ तो यहाँ पर देखिए कुछ कुछ बर्तन तो रहते ही हैं, गिलास के या जूठे वगैरह, तो इसलिए किचन में नहीं धोती हूँ। और यहाँ पे मुझे ठीक लगता है, साफ़ सुथरा रहता है तो फिर यहीं पे खुले में धो लेती हूँ। और उसके बाद देखिए अभी मैं अपने तुलसी के पौधा जहाँ मेरा है गमला, उसमें मैं जल चढ़ा देती हूँ सुबह के टाइम। और उसके बाद जो मेरा घर में है छोटा सा मंदिर, मैं वहाँ पूजा कर लूँगी। और आप सब तो मेरा डेली रूटीन अभी जान ही गए हो कि मैं क्या क्या करती हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरा बहुत सिंपल तरीका से मेरा जो रहन सहन है ना, मैं ऐसे ही रहती हूँ और डेली रूटीन आप सभी साथ शेयर करती हूँ। और आपको मेरी वीडियो अगर पसंद आती होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। इससे आपको आने वाले मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। Morning routine ख़त्म करके मैं आ गई थी सीधे किचन और किचन में मैं बना रही हूँ बच्चों के लिए नाश्ता और ख़ुद के लिए भी, क्योंकि मेरे हस्बैंड निकल गए थे अपने काम से सुबह ही, तो वो नहीं है, तो अभी हम लोग अपने लिए नाश्ता बना रहे हैं और मैं बना रही हूँ आज सुबह पास्ता। और फ्रेंड्स, पास्ता जब तक मेरे घर में ये एक पैकेट आया हुआ था और जब तक ये ख़त्म नहीं होगा ना तब तक ये मेरे बच्चों का डिमांड आते रहेगा कि पास्ता बनाइए। तो फ्रेंड्स, मैं इसको ना अभी बॉयल होने के लिए रख दी हूँ और ये Agaro का Multi cook kettle with steamer है और ये केटल जो नॉर्मल वाले हमारे घरों में रहते हैं ना, उससे सिर्फ हम लोग पानी बॉईल कर सकते हैं, लेकिन इसमें हम कुकिंग भी कर सकते हैं और इसको, इसमें हम स्टीम भी कर सकते हैं, इसमें बहुत सारी रेसिपी भी बना सकते हैं। आप भी ये Agaro का multi cook kettle with steamer लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हो, लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा, आप लोग ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो देखिए बहुत जल्दी इसमें पास्ता बॉईल हो गया है और इसको अब मैं बना लूँगी। और बस अभी एक दो बार और होगा फिर पास्ता का पैकेट ख़त्म हो जाएगा। मैं जल्दी पास्ता ये सब नहीं बनाया करती हूँ, बहुत कम ही बनाती हूँ। और जिस दिन छुट्टी का दिन रहता है ना तो उस दिन मैं बना दिया करती हूँ। और एक बार आने से मैं लंच में बनाई थी, वो भी सिर्फ आसी की ज़िद से। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं अभी अपना प्लेट लेकर आ गई हूँ। अयांश भी यहीं पर देखिए खा रहा है, दोनों बच्चे खा के खा लिए हैं वो लोग, फिर अपना अपना काम कर रहे हैं। और बस यहाँ पर देखिए अयांश को मैंने नहला दिया है और नहला कर और यहाँ पर देखिए उसको मैं कपड़े पहना दूँगी। आज ना हमारे यहाँ पे ना हल्की हल्की ठंड लग रही थी, तो बस इसको मैंने धूप में रख दिया कि तुम अभी खड़ा हो जाओ, ठंडा नहीं लगेगा। तो बस अभी ये ना सो जाएगा, तो इसको मैं सुला कर और फिर मैं बाकी का अपना काम करूँगी। तो जैसे कि फ्रेंड्स अभी नवरात्रे चल रहे हैं और आज नवरात्रे का तीसरा दिन है। और फ्रेंड्स पिछले वीडियो में मुझसे एक बहुत भारी <laughs> मिस्टेक हो गई है कि मैंने तीन तारीख की जगह ना मेरे मुंह से मिस्टेक से दस तारीख निकल गई है। मुझे भी पता था कि तीन तारीख है आज, लेकिन पता नहीं मेरे मुंह से कैसे दस तारीख निकल गया और मतलब हो जाता है। और मैंने फिर उस वीडियो को चेक नहीं किया क्योंकि लेट हो रहा था व्लॉग को पोस्ट करने में, और पीछे से ना आपको बच्चों की आवाज़ सुनाई दे रही होगी, तो कभी-कभी बच्चों मतलब पीछे से अगर वो लोग हल्ला गुल्ला करते हैं ना तो मेरा मैं डिस्टर्ब हो जाती हूँ और वॉइस ओवर के टाइम ना मेरा दिमाग उधर ही चला जाता है, इसीलिए ना मिस्टेक हो गया था डेट को बताने में। तो बस उसके लिए सॉरी, क्योंकि अभी कुछ नहीं इतनी बड़ी बात नहीं थी, लेकिन सब लोग बहुत ज़्यादा कमेंट किए हैं उस वीडियो में, तो मैंने सोचा कि इस बात को मैं क्लियर कर दूं कि मुझे भी पता था कि तीन तारीख है, लेकिन मुंह से निकल गया और मैंने फिर उस वीडियो को रिव्यू नहीं किया। तो बस यहाँ पर देखिए मैंने अयांश को सुला दिया है और सुलाने के बाद मैं आ गई थी गेहूं को साफ़ करने के लिए। गेहूं ये मेरा बहुत दिन का रखा हुआ था, अभी बरसात चल रहा था कुछ दिन पहले, तो फिर मैं हमेशा सोचती थी कि अच्छा मौसम साफ़ रहेगा ना उस दिन मैं धो दूँगी। ज़्यादा तो नहीं था पर इसमें ना बहुत ज़्यादा गंदगी निकली और बहुत दिन इसको हो गए थे, मैं साफ़ ही नहीं कर रही थी।
अभी मेरी, मैं ना मतलब क्या हो गया, आटा हम लोग अभी ख़रीद के खा रहे हैं। अब पहले मैं हमेशा गेहूँ पिसवा के घर का हम लोग आटा खाते थे, बिल्कुल शुद्ध आटा। लेकिन अभी पता नहीं क्यों मैं गेहूँ नहीं मंगवा रही हूँ या फिर ये ला ही नहीं रहे हैं तो ऐसे ही हो गया है। तो फिर मुझे गेहूँ धोना ही नहीं पड़ रहा है। लेकिन गेहूँ धोने में ही बस थोड़ा सा वो है, आलस है शरीर में, लेकिन शुद्ध गेहूँ का आटा की रोटी मिल जाए ना, वो बहुत बड़ी बात होती है। क्योंकि अभी आटा में भी मिलावट चल रहा है, आप सबको जैसे पता होगा। आटा को बहुत दिन तक स्टोर रखने के लिए उसमें कीड़े वगैरह ना लगे, उसमें वो लोग बहुत सारी दवाइयाँ डालते हैं और वो हमारे हेल्थ के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। तो फिर क्या करें, अब हर चीज़ में, हर खाने पीने की चीज़ में ना अभी ऐसे ही हो रहा है मिलावट। तो क्या करें, अब खाना पीना तो छोड़ नहीं सकते हैं, लेकिन वही है कि हम लोग अपना देख परख के ही अपने खाना खाना चाहिए। और रोटी तो हर घर में बनती है और फिर रोटी बिना तो जीवन ही नहीं है, अन्न के बिना। तो बस ये थोड़ा सा ही था मेरे पास गेहूँ, तो मैंने सोचा कि मैं इसको धो देती हूँ। और ना मैं पहले गेहूँ का ही रोटी हम लोग खाते थे। अगर आप मेरे पुराने व्यूवर्स हैं ना तो आपको पता होगा, मैं हर पंद्रह दिन में गेहूँ धोती थी, सुखाती थी, फिर उसको पिसवा के लाते थे। और इस गेहूँ के आटे की रोटी ना बहुत अच्छी लगती है और बहुत मतलब जैसे हम लोग जैसे चबाते हैं ना तो उसमें मिठास आता है, उसका अलग ही एक फ्लेवर रहता था। अभी हम लोग कितनी सी महँगी से महँगी आटा ले लें ना तो ये घर का जो रहता है वो बहुत अच्छा रहता है। तो बस अभी मैं देखूँगी, ऐसे हमेशा गेहूँ मंगवाने की कोशिश करूँगी। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अयांश भी आ गया मेरे पीछे पीछे, ये सोया था और गेहूँ बहुत ज़्यादा इसमें गंदा निकला ना, तो इसी वजह से मुझे टाइम भी लग गया, करीब पौन घंटा या एक घंटा लग ही गया मुझे धोने में। इतना सा गेहूँ साफ़ रहता है ना तो फिर बहुत जल्दी धो लेती हूँ मैं। उसके बाद यहाँ पर मैं दोपहर के लिए खाना बना रही थी और आज दोपहर के खाने में मैं बनाऊँगी ये बेसन की सब्ज़ी। तो इसे मैंने नमक, हल्दी, मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर मिक्स कर दिया और इसे मैं कुछ भी नहीं मिलाऊँगी। और इसको देखिए मैंने फेंट लिया है और इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दूँगी, करीब पाँच मिनट के लिए। उसके बाद देखिए मैं इसको तेल में फ्राई करूँगी। तेल वही मैंने सरसों का तेल लिया है और हल्का सा ये ना सख्त वाला मैं नहीं बना रही पकौड़ी, थोड़ा ये ना फूल जाता है। अगर ये थोड़ा लिक्विड फॉर्म में रहता है ना तो एकदम सॉफ्ट अंदर से बनता है और जब इसमें रस्सा में डालती हूँ ना ग्रेवी में तो ये बहुत सॉफ्ट बनता है, खाने में मुँह में जाते ही घुल जाता है।
और ना ये फूल जाता है पकौड़ी तो इसका अलग ही टेस्ट आता है। और अभी मैं इसमें प्याज वगैरह मैं नहीं डाली हूँ। तो ये देखिए, अभी एक बार हो गया है और अभी सिर्फ़ दोपहर के लिए ही बना रही हूँ तो ज़्यादा मैंने बेसन भी नहीं घोला है। तो बस यहाँ पे देखिए, ये दूसरे टाइम का जो पकौड़ी है, इसको भी मैंने डाल दिया है। और आप खुद भी देख सकती हो कैसे डालते साथ ही ये फूल गए हैं। तो जब इसमें ग्रेवी के साथ ये जाता है ना तो फिर खाने में बड़ा ही अच्छा लगता है और इसमें पूरे में रस भर जाता है इन पकौड़ों में अच्छा लगता है। और ये देखिए, यहाँ पर मैंने पचफोरन का तड़का लगाया है और पचफोरन का टेस्ट बड़ा ही अच्छा लगता है। मेरे घर में बहुत दिन पहले ख़त्म हो गया था, अब लाए हैं क्योंकि मैं कभी-कभी ना पचफोरन का किसी-किसी सब्ज़ी में तड़का लगाती हूँ ना, उसका एक अलग ही स्वाद आता है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मैंने बस पचफोरन का तड़का लगाने के बाद ही मैंने मसाला डाल दिया है और मसाले में मैंने टमाटर वगैरह भी पीस ली थी, सारे मसाले मैंने उसी में ही डाल दिया था। उसके बाद देखिए मैं नीचे ग्रेवी वगैरह बनाकर मतलब कि ढक के आई हूँ और वो जब तक बॉईल हो रहा है ग्रेवी तब तक मैं यहाँ पे हरे धनिया के पत्ते तोड़ने के लिए आई हूँ अपने टेरेस, छोटा सा गार्डन है मेरा टेरेस गार्डन, तो यहीं से देखिए ये पूरा गमला में ना हरे धनिया के पत्ते लगे हुए थे। अभी तो मैं रोज़ ही इसका हार्वेस्टिंग थोड़ा थोड़ा करती हूँ, जब मुझे ज़रूरत पड़ती है ना तब मैं यहाँ से थोड़ा सा ही तोड़ लिया करती हूँ, जितनी ज़रूरत होती है उतनी। तो बस यहाँ पर देखिए, और घर का जो हरा धनिया का पत्ता है ना, इसकी खुशबू भी अलग ही आती है, मार्केट से बहुत अच्छी आती है। और घर का जो हम लोग कुछ भी उगाते हैं ना, उसमें टाइम लगता है बहुत ज़्यादा। मेरे भी धनिया उगने में बहुत टाइम लग गया। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अभी ये ग्रेवी ना देखिए थोड़ा सा मैंने पानी इसमें ऐड किया है, क्योंकि पूरा जब मैं आई थी ना छत से तो पूरा सूख गया था। तो बस अभी थोड़ा और मैं खोलने दूँगी इसको। और उसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने जो भी पकोड़े बनाई थी वो डाल दी है। और ये देखिए मेरी गर्मा गर्म सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है। और यहीं तक थी आज की मेरी वीडियो। उम्मीद करती हूँ आप सभी को अच्छी लगी होगी। हम फिर मिलेंगे अच्छे से नए वीडियो के साथ। Bye bye.